हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं agressive periodontitis, जो कि इम्पॉर्टेंट है for the university as well as for NEET MDS के लिए भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो चलो शुरू करते हैं जल्द से जल्द। agressive periodontitis, अगर सबसे पहले अगर इंट्रोडक्शन की बात करें तो agressive periodontitis, देखो नाम से ही पता लग रहा है एग्रेसिव है ये, मतलब खतरनाक होगा ये, सम सिंपल। तो it is a severe and rapidly progressing form of periodontitis. ये नॉर्मल periodontitis जैसा नहीं है, ये एकदम सीवियर है। मैंने बोला ना ये खतरनाक है और रैपिडली एकदम से बढ़ता है ये। तो ये सीवियर और rapidly progressing form of periodontitis है, that is your agressive periodontitis. Figure में देखो इतनी तेजी से बढ़ा है ये और पूरे माउथ में, पूरे टीथ में इन्वॉल्व है, ठीक है। अब इसके दो types होते हैं, एक होता है लोकलाइज्ड agressive periodontitis, एक होता है generalized agressive periodontitis, ठीक है। इन दोनों को हमें पढ़ना है। तो agressive periodontitis के दो टाइप, लोकलाइज्ड और जनरलाइज्ड, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। उसके बाद ये देखो, अब ये जो है ये localised agressive periodontitis है, ठीक है। लोकलाइज्ड क्यों? क्योंकि एक दो दांत में होगा इसमें, ठीक है ना। जैसे इंसाइजर्स में है, देखो जैसे ये रेडियोग्राफ में देखो, जैसे सेंट्रल इंसाइजर में ये बोन लॉस हो रहा है, देखा यहाँ पे हो गया, और मोलर्स पे हो गया, तो मतलब ये लोकलाइज्ड periodontitis है। agressive periodontitis पूरे माउथ में होगा। अभी पढ़ा, अब हम डिटेल में पढ़ते हैं इसको। देखो, in localized agressive periodontitis the involved teeth are at least two permanent teeth. ये ध्यान रखो, अभी जो मैं पढ़ रहा हूं यहां पे समझो पहले। In localized agressive periodontitis the involved teeth are at least two permanent teeth. At least दो परमानेंट टीथ तो होने ही चाहिए, जिसमें से एक सेंट्रल इंसाइजर होना चाहिए और other is first, first molar, ठीक है। तो लोकलाइज्ड agressive periodontitis में एटलीस्ट टू परमानेंट टीथ होना चाहिए, एक सेंट्रल इंसाइजर और एक फर्स्ट मोलर, ठीक है। क्लियर हुआ यहां तक? तो वही देखो, आप फिगर में देखो तो भूलना नहीं कभी। ये सेंट्रल इंसाइजर है जिसका बोन लॉस हुआ, और ये मोलर है, इसका भी बोन लॉस हुआ, फर्स्ट मोलर है ना ये, तो वही एक सेंट्रल इंसाइजर और एक फर्स्ट मोलर। क्लियर हुआ यहां तक? उसके बाद अगर हम बात करेंगे Generalized agressive periodontitis, the involved teeth are at least three permanent teeth. इसमें थ्री, उसमें दो था, एटलीस्ट दो होना चाहिए, और जनरलाइज में, जनरलाइज है ना बहुत ज़्यादा, तो three permanent teeth except central incisor और फर्स्ट मोलर, फर्स्ट मोलर और सेंट्रल इंसाइजर के अलावा थ्री परमानेंट टीथ होने चाहिए, तब जाके जनरलाइज्ड agressive periodontitis कहला सकते हो, कह सकते हो आप, ठीक है। अब पढ़ो डिटेल में। Localised agressive periodontitis जो है उसका ऑनसेट प्यूबर्टी में होता है, मतलब अर्ली ऑनसेट है, प्यूबर्टी एज में होता है। और लोकेशन कहाँ होता है, फर्स्ट मोलर या फिर central incisor with interproximal attachment loss on at least two permanent teeth, दो परमानेंट टीथ में अटैचमेंट लॉस होगा, ठीक है ना। अब देखो, मतलब अब रीजंस पढ़ना है कि लोकलाइज्ड ही क्यों हो रहा है, क्यों फैल नहीं रहा, वो वहीं तक क्यों रह रहा है, तो हमें ये तो नॉलेज होना चाहिए ना कि ये लोकलाइज्ड क्यों है, पूरे दांत में क्यों नहीं फैला, तो ये सब पता होना चाहिए। तो रीजंस फॉर लोकलाइजेशन आर, पहला, after initial colonisation of the first permanent teeth. देखो सबसे पहले ये ना एक कहानी की तरह सुनो तब समझ में आएगा। सबसे पहले हमारा periodontitis कैसे शुरू होता है, जिंजाइवाइटिस से होता है, जिंजाइवा इन्फ्लेम्ड होता है, वहाँ से बैक्टीरिया जाता है, फिर एनारोब्स बैक्टीरिया जाता है, सब जिंजाइवली जाता है, फिर वो इन्फेक्शन करता है, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर दांत के चारों ओर बैक्टीरिया आ गए, ठीक है, और वो कॉलोनीज बना रहे हैं, मतलब अपनी जनसंख्या बढ़ा रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब उसके बाद जब बैक्टीरिया ने अपनी जनसंख्या बढ़ा ली, कॉलोनीज बना ली, उसके बाद क्या होगा वो देखना है। तो after initial colonisation of permanent teeth, यहाँ तक हो गया। उसके बाद एक बैक्टीरिया आता है जिसका नाम है actinomycetemcomitans against to the host. अब वो होस्ट कहाँ है हमारा, हमारा बोन में होगा, ब्लड वेजल्स में होगा, डिफेंसिव सेल्स होंगे, वो हमारे होस्ट हो गए। अब ये बैक्टीरिया क्या करेगा, उस होस्ट के अगेंस्ट होगा, लड़ेगा उससे, और हमारा जो डिफेंसिव सेल्स हैं सारे वो बैक्टीरिया से लड़ेंगे, दोनों आपस में लड़ेंगे। तो ये प्रोड्यूस क्या करेंगे, कैसे लड़ते हैं, ये क्यों डिस्ट्रक्शन हो रहा है? जो ये एक्टिनोमाइसिटेम कॉमिटेंस बैक्टीरिया है ये क्या करेगा, प्रोडक्शन करता है of PMN chemotaxis inhibiting factor. अब ये क्या चीज़ है बोलोगे, देखो जब कोई भी बैक्टीरिया होता है, जब वो आ, हमारे डिफेंसिव होस्ट सेल से लड़ता है तो हमारा डिफेंसिव सेल क्या करता है? ये पीएमएन क्या है? पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स है। वो क्या करता है? लड़ता है, वो कीमोटैक्सिस करेगा। बट बैक्टीरिया क्या करता है? वो इसके अगेंस्ट इनहिबिटिंग फैक्टर करेगा ना, वो अपने प्रोटेक्शन के लिए कुछ तो करेगा ना बैक्टीरिया। वो क्या करता है? पीएमएन कीमोटैक्सिस इनहिबिटिंग फैक्टर, मतलब वो जो टैक्सिस, मतलब जो पॉलीमॉर्फो न्यूक्लियर कीमोटैक्सिस जो मारने आ रहा है बैक्टीरिया को, वो इनहिबिटिंग फैक्टर रिलीज कर देगा, मारने देगा ही नहीं, तो ये रिलीज करना शुरू कर देगा। बैक्टीरिया एंडोटॉक्सिन रिलीज करना शुरू कर देंगे, कोलाजिनेजेस शुरू कर देंगे रिलीज करना, कोलाजन को जो तोड़ता है, ल्यूकोटॉक्सिन जो कि डिस्ट्रक्शन करता है, ये सब रिलीज करना शुरू कर देंगे बैक्टीरिया। और other factors that allow the bacteria to colonize the pocket, ये सारे चीज़ रिलीज करके बैक्टीरिया अपना कॉलोनी बनाते हैं, पॉकेट फॉर्मेशन करते हैं और initial destruction of periodontal tissue करते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया? ठीक है, तो अभी तक क्या क्या हुआ? बैक्टीरिया आया, उसने अपनी कॉलोनी बनाई, ठीक है, जिसमें एक्टिनोमाइसिटम कॉमिटेंस था, वो होस्ट के अगेंस्ट लड़ रहा था, होस्ट अपना पीएमएन कीमोटैक्सिस प्रोड्यूस कर रहा था, बट बैक्टीरिया ने क्या किया, PMN chemotaxis inhibiting factor release करना शुरू कर दिया, एंडोटॉक्सिन शुरू कर दिया, कोलाजिनेज शुरू रिलीज करना शुरू कर दिया, ल्यूकोटॉक्सिन रिलीज करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से बैक्टीरिया को चांस मिल गया और ग्रो होने का, कॉलोनी बनाने का, पॉकेट फॉर्मेशन हो गया और इनिशियल डिस्ट्रक्शन होने लग गया पेरियोडोंटल टिश्यू का। यहाँ तक हो गया। <clears throat> अब देखो, अब a strong antibody response to infecting agent is one characteristics of uh, localized agressive periodontitis. देखो, हमारा डिफेंसिव होस्ट सेल चुप तो बैठेगा नहीं, बैक्टीरिया कुछ भी कर लेगा, चुप तो बैठेगा नहीं, तो ये हमारा डिफेंसिव मैकेनिज्म क्या करेगा, एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगा अगेंस्ट उस बैक्टीरिया के, जो वो एजेंट प्रोड्यूस करे ना, एंटीबैक्टीरियल एजेंट, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगा, और जैसे ही एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगा वो रुक जाएगा। तो इसी वजह से लोकलाइज्ड एग्रेसिव periodontitis जो होता है, लोकलाइज उस सिर्फ उस सीमित जगह पे, सेंट्रल इंसाइजर या फिर मोलर्स एरिया पे होता है, पूरे दांतों में नहीं करता है, क्योंकि ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर देता है, वहीं रुक जाता है। समझ में आया इतना? उसके बाद ये जो एक्टिनोमाइसिटम कॉमिटेंस है मे लूज इट्स ल्यूकोटॉक्सिन, अब ल्यूकोटॉक्सिन प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा क्योंकि एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो गया ना, और producing ability for unknown reason, पता नहीं कैसे ये रिलीज कर, मतलब लूज कर रहा अपना वो, अभी तक इसका रीज़न नहीं पता लगा है। और डिजीज़ में बिकम अरेस्टेड और इम्पेयर्ड, अब डिजीज़ एकदम रुक जाएगा और ना के बराबर होगा।
तो striking features of localised agressive periodontitis क्या है? Is the lack of clinical inflammation. जब आप लोकलाइज्ड agressive periodontitis देखोगे तो क्लिनिकल इन्फ्लेमेशन आपको नहीं दिखेगा, ठीक है, और पेरियोडोंटल पॉकेट भी नहीं दिखेगा आपको, इन्फ्लेमेशन भी नहीं दिखेगा, पॉकेट भी नहीं दिखेगा। हल्का हल्का बोन डिस्ट्रक्शन होगा बट पॉकेट नहीं फॉर्मेशन होगा। <coughs> अब देखो रेडियोग्राफिक फाइंडिंग, अगर लोकलाइज्ड agressive periodontitis आप देखोगे तो उसमें आपका कैसा बोन लॉस होगा? Vertical, vertical loss of alveolar bone around the first molar और इंसाइजर होगा। Bone defect are usually wider than usually seen in chronic. अब देखो क्रॉनिक periodontitis तो नॉर्मल है ना, ये एग्रेसिव है तो ऑफकोर्स ही बात है वाइडर, वाइडर डिस्ट्रक्शन होगा यहाँ पे ना। अब यहाँ पे आर्क शेप बोन लॉस हो, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखो। यहाँ पे कैसा लोकलाइज्ड agressive periodontitis में कैसा दिखेगा? आर्क शेप्ड, ये याद रखो, arc shaped bone loss extending from distal second premolar से लेकर mesial surface of second molar. अब मैं बताता हूँ कैसे, देखो ये प्रीमोलर हो गया, इसका डिस्टल पार्ट ये हो गया, तो डिस्टल से लेकर mesial surface of second pre second molar, ये सेकेंड मोलर है ना, ये प्रीमोलर है, ये हमारा प्रीमोलर, ये हमारा सेकेंड मोलर, ठीक है। मतलब ये शुरुआत हुआ destruction distal of the premolar से mesial of the second molar तक गया डिस्ट्रक्शन, आर्क शेप हुआ ना, आर्क ऐसा आर्क होता है ना, तो लोकलाइज्ड agressive periodontitis में आर्क शेप बोन लॉस होता है। ये इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू पूछा जाता है बहुत बार, ये याद रखना आप। उसके बाद इसमें जो डैमेज होता है ना वो मिरर इमेज पैटर्न होता है, मतलब bilateral symmetrical pattern of bone loss. मतलब अगर मान लो ये दांत है आपके, ठीक है, ये दांत हो गया, जो बोन लॉस होगा ना एकदम मिरर शेप, जो मिरर जो जैसे डिस्ट्रक्शन यहाँ पे जितना हुआ होगा वही डिस्ट्रक्शन यहाँ भी टू पे भी वैसा ही हुआ होगा, मिरर इमेज की तरह होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, पूछता है, ठीक है। अब बात करते हैं जनरलाइज्ड agressive periodontitis की। तो जनरलाइज्ड agressive periodontitis में ये 30 साल से जो नीचे इंडिविजुअल्स हैं उनको ज़्यादा होता है ये, बट ऐसा नहीं है, ओल्डर पेशेंट में भी होता है, ऐसा नहीं है। Now generalized agressive periodontitis is characterized by generalized interproximal attachment loss. देखो लोकलाइज्ड में नहीं हो रहा था, बट यहाँ पे जनरलाइज्ड पूरे जगह पे इंटरप्रॉक्सिमल अटैचमेंट लॉस हो रहा है, affecting at least three permanent tooth other than first molar और इंसाइजर। फर्स्ट मोलर और इंसाइजर के अलावा थ्री परमानेंट टूथ इन्वॉल्व होने चाहिए, तब आपका क्राइटेरिया जनरलाइज्ड agressive periodontitis का कहलाएगा।
इसमें small amount of bacterial plaque present with affected tooth. देखो लोकलाइज्ड agressive periodontitis में इन्फ्लामेशन नहीं था, मैंने बोला था इन्फ्लामेशन वहाँ नहीं था, पर यहाँ इन्फ्लामेशन है, यहाँ पे प्लाक प्रेजेंट होगा, ठीक है ना। <clears throat> अब इसमें जो टिश्यू रिस्पॉन्स करता है बैक्टीरिया के अगेंस्ट, वो कैसे करता है? दो तरीके से करता है। तो द टू जिंजाइवल मतलब response can be found here. एक तो, एक तो देखो कैसे होता है, one is a severe acutely inflamed tissue often proliferating होगा, वो अल्सरेटेड हो जाएगा, वो फेरी रेड हो जाएगा पूरा एकदम, आसानी से ब्लीड करने लग जाएगा अगर स्पॉन्टेनियसली, और विद स्लाइट स्टिमुलेशन से थोड़ा सा टच करोगे तो खून बहने लग जाएगा। अटैचमेंट और बोन आर एक्टिवली लॉस होगा, और सुपरेटिव में भी इंपॉर्टेंट फीचर पस भी आने लग जाएगा, ठीक है। ये तो ऐसे रिस्पॉन्स करता है एक तरीके से। अब दूसरा तरीका कैसा है, in other cases gingival tissue में अपीयर पिंक, इसमें पिंक होगा, जैसे उसमें फेरी रेड था इसमें पिंक होगा। फ्री ऑफ इन्फ्लामेशन, यहाँ पे इन्फ्लामेशन ही नहीं है, इससे पहले वाले कंडीशन में इन्फ्लामेशन था। Occasionally with some stippling features, कुछ देखो इन्फ्लामेशन नहीं है तो स्टिपलिंग तो होगा ही होगा ना। और bone level remain stationary, bone भी अपने पोजीशन पे रहेगा। तो दो तरीके से रिस्पॉन्स कर रहा है, एक तो बड़ा खतरनाक, एक तो कम है, ठीक है, समझ में आया। Some patient with generalized agressive periodontitis may have systemic manifestation such as weight loss and mental depression. मतलब कुछ कुछ जनरलाइज agressive periodontitis के साथ ना आपको पेशेंट में दिखेगा उसका वेट लॉस भी है, मेंटल डिप्रेशन है। देखो सिंपल सी बात है, ये कोई अलग चीज़ नहीं है। अगर मान लो कोई मेंटली डिप्रेस्ड पेशेंट है, ऑफकोर्स ये बात है वो ओरल हाइजीन मेंटेन नहीं करेगा, मतलब मान लो अगर वो फिजिकली हैंडीकैप्ड होगा तो वो तो नहीं कर पाएगा ना, ढंग से ब्रश नहीं कर पाएगा, ओरल हाइजीन मेंटेन नहीं कर पाएगा, तो उसको तो periodontitis होना ही है। तो अब उसको periodontitis होना है, प्रॉब्लम हो रही है दांत में, वो खाना नहीं खाएगा, तो ऑफकोर्स सी बात है वेट लॉस तो होगा ही होगा। तो ये कॉमन सेंस सी बात है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना यहाँ पे, सिर्फ कॉमन सेंस सी बात है यहाँ पे कि ये सब चीज़ें होंगी, ठीक है ना। अब रेडियोग्राफिक फाइंडिंग्स अगर हम देखा जाए इसमें, तो इसमें तो range from severe bone loss associated with minimal number of teeth to advance bone loss affecting majority of the dentition in the. देखो ये तो पूरे दांत में हर देख हर जगह देखो पूरे इंटीरियर्स में बोन लॉस है, यहाँ पे टूथ निकला हुआ है, यहाँ भी टूथ निकला हुआ है, मतलब यहाँ पे टूथ लॉस भी होगा, बोन लॉस भी होगा, वो जनरलाइज पूरा हर दांतों में होगा, ठीक है ना। तो ये पता लग जाएगा आपको आराम से, रेडियोग्राफ देखोगे ना तो आराम से पता लग जाएगा।
अब रिस्क फैक्टर इसमें क्या क्या है, कौन कौन से फैक्टर्स है जो जनरलाइज्ड पेरियोडोंटाइट agressive periodontitis कर रहे हैं। तो पहला है माइक्रोबायोलॉजिकल फैक्टर्स भी होता है, जैसे एक्टिनोमाइसिटम कॉमिटेंस की मात्रा इसमें बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा पाया जाएगा ये बैक्टीरिया आपको। एंड प्राइमरी पैथोजेंस भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे पोरफायरोमोनास जिंजावाइलिस, कंफाइलोबैक्टर, ये सारे पाए जाते हैं, ठीक है ना। इम्यूनोलॉजिकल फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे function defect of PMN monocyte, क्योंकि देखो पीएमएन मोनोसाइट्स ये तो लड़ते हैं ना बैक्टीरिया से, अगर यही खराब हो गए तो क्या लड़ेगा वो, है ना। और hyper responsiveness of monocytes, monocytes बहुत रिस्पॉन्स कर रहा है तब डिस्ट्रक्शन हो जाएगा ज़्यादा, ये भी हो सकता है। जेनेटिक फैक्टर भी इन्वॉल्व होता है इसमें, तो familial pattern of bone loss is one of the risk factor, ये भी है, जेनेटिक भी होता है ये। इन्वायरमेंटल फैक्टर भी होता है, जैसे स्मोकिंग कर रहे हो तो भी ये एग्रेसिव हो सकता है, ठीक है ना। तो ये बहुत सारे कंडीशंस है, ऐसा नहीं है कि एक ही कंडीशंस है जिसकी वजह से होता है। अब देखो treatment की बात करते हैं। देखो treatment अगर आपका इनिशियल स्टेज है, देखो इनिशियल स्टेज है तो आप इनिशियल थेरेपी करोगे, इनिशियल थेरेपी स्टार्ट करोगे। इनिशियल थेरेपी में कुछ नहीं होता है, जैसे देखो अगर आपके पास पेशेंट आया तो आप क्या करोगे, स्केलिंग करोगे, दांत को साफ़ करोगे, उसको माउथ वॉश दोगे। इनिशियल थेरेपी में यही सब करते हैं, ठीक है ना, ताकि उसको और ज़्यादा ना फैले बैक्टीरिया। देखो स्केलिंग करोगे तो बैक्टीरिया ऑफकोर्स ये बात है रिमूव हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आप माउथ वॉश दे रहे हो तो उससे भी बैक्टीरियल बैक्टीरियोस्टैटिक का काम करता है, वो रोकेगा बैक्टीरिया को, ठीक है ना। उसके बाद एंटी माइक्रोबियल थेरेपी, अगर ज़्यादा हो रहा है तो आप एंटीबायोटिक्स दोगे, जैसे ऑगमेंटिन 625 दोगे, मॉक्सिकाइंड दोगे, तो कोई भी एंटीबायोटिक आप चलाओगे उसके लिए, ठीक है। अगर तो भी नहीं हो रहा तो भी नहीं हो रहा तो एंटी माइक्रोबियल थेरेपी देके और सर्जिकल मैनेजमेंट भी कर सकते हो आप। अगर एंटीबायोटिक से भी फ़र्क नहीं पड़ रहा तो सर्जिकल मैनेजमेंट भी हो सकता है, तो सर्जिकल प्रोसीजर भी कर सकते हो। ग्राफ्टिंग, अगर बहुत बोन बोन लॉस हो गया है तो आप क्या करोगे, ग्राफ्टिंग कर सकते हो, आर्टिफिशियल बोन को प्लेस कर सकते हो, फ्लैप हटा के बोन को डाल दो और उसका सूचर मार दो, वो धीरे धीरे हील हो जाएगा और बन जाएगा। अगर वो भी नहीं हो रहा तो अगर टूथ लॉस हो गया तो टूथ ट्रांसप्लांटेशन भी कर सकते हो। मान लो अगर टूथ निकल गया वहाँ पे बोन में तो आप क्या करोगे, वहाँ पे मतलब टूथ को ट्रांसप्लांट कर दोगे तो बोन अपने आप आ जाएगा, ठीक है। एंड अदर डेंटल कंसिडरेशन, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो आप agressive periodontitis में, जैसा पेशेंट के अकॉर्डिंग, पेशेंट की कंडीशन कैसी है वैसे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट करो, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूँगा। क्वेश्चन पूछने की आदत डालो, पूछा करो कि सर ये समझ में नहीं आया, वो समझ में नहीं आया। जब भी मैं अगर क्लिनिक से फ्री रहूँगा मैं डेफिनेटली आप लोग को टेक्स्ट करूँगा, ठीक है। और भी कोई टॉपिक अगर नहीं समझ में आ रहा है तो बोलो, मैं पढ़ा दूंगा आपको, ठीक है ना। Okay, thank you so much.